निठारी कांट साल 2006 जिसने पूरे देश में संसेनी फैला दी थी जिसे भी इस मामले के बारे में पता चलता था वो भूँचक्का रह जाता था लेकिन इलाबाद हाई कोर्ट से बरी होने के बाद निठारी कांट के आरोपी मनिंदर सिंग पंधेर को जेल से रिहा कर दिया गया है पंधेर का एक रहाई परवाना डासना जेल धेज दिया गया था वहीं लुक्सर जेल में परवाना ना पहुँचने की बज़ा से उसकी रहाई अटकी हुई थी शुक्रवार को कोर्ट का अदेश पहुँचने के बाद पंधेर को रहा कर दिया गया बता दें दिसंबर 2006 में निठारी कांट का खुलासा किया गया था नौईडा के सेक्टर 31 इस्तेत निठारी गाउं निवासियों के पच्चे साल 2004 से लापता हु रहे थे परीजन थाना सेक्टर 20 पुलिस से लेकर बड़े पुलिस अधिकारियों तक लगातार घुहार लगा रहे थे मगर पुलिस गुम्षुद की दर्ज कराने की बजाए पीडितों को भगा देती थी कायब होने वालों में अधिकतर लड़कियां थी इस बीच पायल लाम की युपती भी निठारी की पानी की टंकी के पास सिल्ला पता हो गई उसके पता सेक्टर 19 निवासी नंदलाल ने सेक्टर 21 इस से D5 नंबर की कोठी के मालिक मनिंदर सिंग पंधेर पर बेटी के अपारण का शक जाहिर करते हुए पुलिस को शिकायत की पंधेर JCB के बड़े डिस्टिब्यूटर थे पुलिस ने नंदलाल को ही बेटी से देव्यपार करने का आरूप लगाते हुए भगा दिया नंदलाल ने रिपोर्ट दर्ज कराने के लिए हाई कोठ का दर्वाजा खटखटाया जिसके बाद पुलिस ने निठारी में रहनीबाले मनिंदर सिंग पंधेर की कोठी के पीछे नाले से बच्चों और महिलाओं के दर्जनों का अंकाल बरामत किये थे पुलिस ने मनिंदर सिंग और उसके नौकर सुरेंद्र कोली को आरोपी बनाया था पुलिस की विवेचुना के बीच ही मामला CBI को ट्रांसफर कर दिया गया CBI ने दोनों के खिलाफ अपारण, दुशकर्म और हत्या के कुल सोला मामले दर्ज किये थी भिठारी कांड के आरोपी के जेल से बरी होने के बाद मामले की जाज को लेकर सवाल उठने लगे हैं इस बीच योगी सरकार के उपमुख्यमंत्री केश प्रसाद मौरे ने आशुवा संदिया है कि सरकार इस केश की शासंस्तर पर समिक्षा कराएगी